हेलो गाइज, आज के इस वीडियो में जानेंगे urvarak एवं khad mein antar. उर्वरक का ये रहा और खाद का ये रहा। नंबर वन में क्या लिखा हुआ है कि उर्वरक एक अकार्बनिक लवण है और खाद एक क्या है, प्राकृतिक पदार्थ है जो गोबर, मानव अपशिष्ट एवं पौधे के अवशेष के विघटन से प्राप्त होता है। मतलब यह कि गोबर और मानव के कचरा एवं पौधे सड़कर खाद बनाते हैं, ठीक है। और उर्वरक जो होता है इसका उत्पादन फैक्ट्रियों में होता है और खाद का उत्पादन घर पर ही होता है, खेतों में, ठीक है। अब तीसरा नंबर में देखिए क्या है, उर्वरक से मिट्टी को ह्यूमस प्राप्त नहीं होती है और खाद से मिट्टी को ह्यूमस प्राप्त प्रचुर मात्रा में होता है, ठीक है। अब देखिए उर्वरक में जो पादप पोषक होते हैं जैसे कि नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा पोटेशियम, ये प्रचुर मात्रा में होते हैं, लेकिन खाद में ये कम मात्रा में होते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है खाद में पादप पोषक तुलनात्मक रूप से कम होते हैं। उर्वरक के तुलना में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम ये कम होते हैं खाद में, ठीक है। I hope आप आसानी से समझ गए होंगे। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।